आपका स्वागत है आज है एक अप्रेल दिन शुक्र बार चलिए बढ़ते हैं क्रिकेट से जुरी 15 बड़ी खबरों के साथ से केकेयार को थोड़ी बढ़त नज़र आ रही है अगर दोनों टीमों की संभावित प्लेइंग 11 की बात करे तो केकेयार में वेंकेटेश एयर अजिंग के रहाने स्रेयस एयर जोकी कप्तान है नितिश राना, सुनील नरेंद, सैम बिलिंग्स, शेल्डन जैक्सन, आंद्रेर रसेल, टीम साओधी, उमेश यादव और वरुन चक्रवर्ती शामिल है वही पंचाब किंग्स में शीखर धवन, मयांक अगरवाल, कप्तान, भानुका, राजपक्षे, लियाम, लिविंग स्टोन, राजबावा, शाहरू खान, ओडियन स्मित, हरप्रीत बडार, अर्षदीपसी, संदीप शर्मा, या कगिसोर अबाड़ा और राहुल चाहर शाम अभी तक सबसे अधिक पाच विकेट चटका कर वही इस सूची में टॉप पर हैं, हसरंगा के फिर्की के आगे के कियार के बलिवास बुद्वर को नाचते दिखे, हसरंगा को उनके लाजबाव परफॉर्मेंस के चलते, मैंनब तो मैच के अवार्ट से भी नवाज आ गया इस सूची में मुबाई इंटियन्स के शान किश्वनी क्यासी रनो की मदद से दूसरी अस्थान पर पहुंच गया है, वही जन नई के पुर्ब कप्तान MS धोनी इस सूची में साथवे नमबर पर पहुंच गया है, और इंज कैप की सूची में टॉप टीन से रोहित शर्मा और विराज को ही बाहर हो चुके हैं, धोनी एक बार फिर जहारखंड के सबसे जौदा टैक्स देने वाले व्यक्ति बने, भार्टे क्रिकेट टीम और IPL टीम चीम नई सूपर किंग्स के पुर्ब कप्तान MS धोनी जहारखंड के सबसे बड़े करदाताओं की लिस्ट में के रूप में 38 करों रुपे का बुबतान किया है और अनुवान यह भी है कि एडवांस टैक्स की रूप में जमा की गए रखम के अनुसार इस वित्तिय वर्ष के दरान धोनी के आमदानी 130 करों रुपे से अधिक होने का अनुवान है, धोनी इस साल भीजारखंड के सबसे पर एटैक्स देने वाले व्यक्तिम बन गये हैं सीएसके की और से डेब्यू करने वाले न्यूजिलेंड के खिलाड़ी ड्वेन कॉनवे ने कहा कि मैं MS धोनी की कप्तानी में खेलना चाहता था मेरे उनसे अच्छी बात चीत हुई मैंने उनसे पूछा कि आप वाकई एक और स मैच के दौरान कई यादकार मोमेंट्स भी देखने को मिले मैच के आखरी ओवर में दिनेश कार्तिक नियांदरे रसेल की गेंद पर एक शांधार चका लगाया जब गेंद शके के लिए गई तो रसेल वही मैदान पर लेट गया मैच के दौरान एक फैन मजेदार पोस्ट शुरू करना चाहते हैं जैशाह खेल को बढ़ावा देने वाले डालमिया के वीजन को आगे ले जाने के लिए जैशाह ने एक ऐसे प्लान को अमल में लाने की तयारी शुरू कर दी है शाह जिस प्रोजेक्ट पर काम करने वाले हैं उसे एशियन क्रिकेट कांसिल और अफ् आपिल इतिहास में ऐसा करने वाले दूसरे बॉलर बने हर्शल पटेल हर्शल पटेल ने कोलकता के खिलाफ मैच में चार्ड ओबर गिंदवाजी की और 11 रन देकर दो बड़े विकेट हासिल की इतना ही रही हर्शल ने मैच में दो मैटन ओबर भी डाले इस तरह से वो एक म खिलवाने वालों ने इसके सहारे पूरा तोर तरीका बदल दिया है पहले सटा बाजार फोन कॉल पर चलता था आज भी फोन से चल रहा है लेकिन बस तरीका थोड़ा सालग हो गया अब सटोरी मुबाइल एप और विब साइट के जरीए सटा खिलवार रहे हैं युवाओ स के लिए पंजाब किंग्स का विस्फोटक बलेवास पहुंचा मुंबई आई पेल तोश्रवाइस के शुरू आती कुछ मैचों के लिए लगवख सभी प्रेंच्राइजियों के कुछ प्रमुख विदेशी खिलारी उपलब्स नहीं थे लेकिन अब दीरे-दीरे उनका यूट्सिन ने कहा कि मार्श की चोट बहुत ज्यादा गंभीर नहीं है और इसी वज़ा से जल्दवापसी की उमेद की जा सकती है यूट्यूब पर दग्रेट क्रिकेटर नामक चैनल के साथ बाशीत में दिगज ने कहा हां यह मिच के लिए नराश और जुनक है कि वह पा इसके लिए यूबराज सींग के विकेट को श्रे दिया है ब्रावो के मुताबिक 2.6 की सिरीज के दोड़ान यूबराज सींग का विकेट लेने की वज़ह से ही वो दुनिया के इतने बड़े ओल राउंडर खिलारी बन गया है जीत के बाद डुपलेसी को याद आये MS धोन तो मैं टीम में मदद के लिए दूसरे लोगों पर निर्भाड हूँ हमारे स्कॉइज में एक से एक बढ़ कर खिलारी है टीम में हम सब के बीच अच्छी और स्टैंडिंग है मुझे सब का सवर्थन मिलता रहता है मिलवर्ण क्रिकेट ग्राउंड में श्रेन वर्ण स्टैंड का हुआ अनावर आश्रेलिया के दिवंगत दिगर्ज लेगस पिनर श्रेन वर्ण को श्रधांजली देने 30 मार्च को करीब 50 हजार से जादा लोग मशूर मिलवर्ण क्रिकेट ग्राउंड पहुंचे इस सराज क समान समारों के दोडान श्रेन वर्ण के नाम से मिलवर्ण क्रिकेट ग्राउंड के दक्ष्री स्ट्रैंड का अनावरन भी किया गया जम दिन विशिर्स में आज हम बात करेंगे जोफरा आर्चर की इंग्लेंड के पेसर जोफरा आर्चर का जन्वाजी के दिन 1 अप्रेल 1995 को बारबा डोस के ब्रिज टाउन में हुआ था जोफरा आर्चर फिलाल आई पिल में मुंबा इंटियन्स के साथ जुड़े हैं जोफरा आर्चर एक हरफन मौला खिलारी है जो के दाय हाथ से फास्ट मीडियम गेदवाजी और दाय हाथ से ही बल्लेवाजी करते हैं जोफरा टेस्ट मैच की एक पाड़ी में चार विकेट और पूरे मैच में दस विकेट लेनी का दमखम रखते हैं इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की और आज का सवाल है कि आपको क्या लगता है? आज की मुकाबले में किसका पल्राह भाडी है? पंजाब किंग्स या फिर केकेया? अपना जवाव में कॉमेंट सेक्शिन में लिकर जरूर बता हैं आज के लिए वस इतना ही क्रिकेट क तमाम खुपरों रिकॉर्ड्स के साथ बने रहने के लिए देखते रहें चगदे क्रिकेट धन्यवाद